और आज आप लोग देख लीजिए यह हमारे दो फ्रेंड हैं जो कि हमको खेतों के तरफ लाएं गूमाने के लिए और अभी इनको जो है एक निमंतर्ण मीला है और पूरी के चक्कर में लोग हमको अकेले छोड़के भाग रहे हैं देख लीजिए आप सब कितने बड़े गद लोड़के जंगल में जा रहे हैं तो आप लोग देख सकते हैं काफी जंगली एरिया है खेती ही है इसा कि आप लोग दिखा रहें प्रैंस बहुत ज्यादा जो चारो तरह जहार जंखाड है तो यहां हम ज्यादा देर तक रूखेंगे नहीं क्योंकि सांब बिच्छी हो सक जैसा कि आप लोग पता है कलबारी से बहुत ज्यादा हो रही थी तो सांब इच्छी के बिल में पानी भी भर गया होगा तो उपर आचुके होगे इसलिए हम भी सोच रहे हैं कि धीरे-धीरे घर की तरफ निकल लेते हैं क्योंकि इधर बहुत ज्यादा खत्रा है और बरसाद के टाइम में साब इच्छी बहुत ज्यादा निकलते हैं आप लोगों को पता ही होगा तो मैं अभी खेतों के बीचों बीच हूँ अब यहां से निकल के मैं चलूंगा घर की ओर क्योंकि हमको साब से बहुत डल लगता है फ्रैंस क्योंकि उनकी पॉइसन से मुझे बहुत डल लगता है और मैं उनसे काफी दूर रहता हूं इसलिए मैं जल्दी जल्दी अपने घर की ओर निकल रहा हूं और अब देखिए हम यहां बारी में आ चुके हैं और काफी डल लगता है इधर क्योंकि बहुत ज़्यादा घास पूस हैं और इधर देखिए आप लोगो उपरी के कंडे की तरीके से रखे जाते हैं फ्रैंस यह देखिए सरसो का जो सरसेटा होता है उससे मड़ा ही बना के तोप के रख्था गया यहां पर और आप सब कैसे हैं क्या करें हमाय सभी फ्रैंस